हेलो प्यारे बच्चों, आज आपका फर्स्ट डाउट क्लास है और आज मैं पॉलिनोमियल्स के डाउट लेना चाहूंगा, ठीक है। लेकिन बच्चों इस डाउट क्लास के अंदर एक बात और बताऊं, कुछ बच्चों का और भी एक डाउट है, ठीक है। मुझे काफी सारे बच्चों ने कहा कि क्यूबिक पॉलिनोमियल सर आपने नहीं करवाया, ठीक है। हिंदी में, हिंदी में त्रिघाती बहुपद, ठीक है बच्चों। बच्चों ये त्रिघाती बहुपद जो है ना, क्यूबिक पॉलिनोमियल, ये आपके कोर्स से तकरीबन 10-12 साल पहले ही कट चुका है, ठीक है। अब आप लोग बोलेंगे कि सर जब कट चुका है तो बार-बार बुक में प्रिंट क्यों आ रहा है? बच्चों मैं आपको वही बताने जा रहा हूं आज कि मैं जिस टाइम मैं था टेंथ में, उस टाइम भी ये बुक में प्रिंट थे और लेकिन हमें भी नहीं करवाया जाता था। और तकरीबन इतने सालों से पढ़ाते हुए मुझे भी, मैंने भी नहीं कराया है और ना ही ये कभी एग्जाम में आता है। और बच्चों का अब ये अगला क्वेश्चन आता है कि जब ये कोर्स से हट गया है तो बुक में क्यों दिया हुआ है? बच्चों ये बुक कई साल पुरानी है, ठीक है, और इस बुक को बार-बार रीप्रिंट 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 किया जा रहा है, ठीक है। इसमें कोई भी चीज ना ही जोड़ी जा रही है और ना ही इसमें से कोई भी चीज हटाई जा रही है, ठीक है। अगर आपको ऐसा लग रहा है कि हाँ भाई सर तो झूठ बोल रहे हैं या जो भी है विश्वास नहीं हो रहा, तो आप पिछले 10 साल के पेपर उठा के देख लीजिए। यानी जब मैं अपने टाइम पे 2010 में जब हमने पास आउट किया था, तब कि पिछले 10 साल के पेपर उठा के देख लीजिए, आपको दिख जाएगा कि आपको पिछले 10 सालों में एक बार भी क्यूबिक पॉलिनोमियल पे, त्रिघाती बहुपद पे एक भी क्वेश्चन नहीं मिलेगा, ठीक है। अब कुछ बच्चे बोल रहे हैं कि सर डिवाइड में तो क्यूब है, डिवाइड में तो क्यूब है। तो बच्चों मैंने आपको क्या बोला पहले आप ध्यान से सुनिए। मैंने आपसे कहा कि क्यूबिक पॉलिनोमियल पे क्वेश्चन, मतलब बच्चों जैसे आपने क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल में अल्फा और बीटा वाला काम किया था ना, तो क्यूबिक पॉलिनोमियल में अल्फा भी आता है, बीटा भी आता है और गामा भी आता है। तो आप अपनी बुक में देख सकते हैं अल्फा बीटा और गामा वाला भी एक पोर्शन है, ठीक है, जिसमें हम लोग ये ये पढ़ते हैं alpha plus beta plus gamma, alpha beta gamma, alpha beta beta gamma plus alpha gamma, इस तरीके से ये बहुत सारे हम केसेस पढ़ते हैं, समझ रहे हो। लेकिन बच्चों ये आपके कोर्स से अब हट चुका है, तो इसलिए हाँ, इसलिए ये मैं नहीं कराऊंगा आपको, ठीक है। अच्छा कुछ बच्चों का ये भी है कि भैया ये आर डी शर्मा में तो दिया हुआ है, तो बच्चों आर डी शर्मा जो है ना वो सिर्फ और सिर्फ सीबीएसई को पॉइंट ऑफ व्यू से नहीं बनाया जाता, वो आईसीएसई बोर्ड को देख के भी बनाया जाता है, समझ रहे हो। तो वो सबको देख के लिए बनाया जाता है। और आपके टेंथ के साथ साथ वो कई कॉम्पिटिटिव एग्जामों में भी काम आता है, समझ रहे हो? कंपटीशन में जो गवर्नमेंट जॉब वगैरह की तैयारी करते हैं उनमें भी काम आता है, इसलिए वो सबके पॉइंट ऑफ व्यू से बनाते हैं। बुक कभी किसी एक पर्टिकुलर बंदे के लिए नहीं बनता है, ठीक है। बुक हमेशा कई सारी कम्युनिटी को जोड़ के बनाया जाता है कि भाई ये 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 सारे बंदे यूज कर सकते हैं, समझ रहे हो? तो इसलिए बच्चों ये क्यूबिक पॉलिनोमियल त्रिघाती बहुपद के जो भी डाउट आपको आ रहे हैं तो बच्चों कृपया करके उस डाउट को रिमूव कर दो, क्योंकि वो आपके कोर्स से नहीं है, ठीक है। समझाने जाऊंगा तो मेरे लिए और भी एक नया टॉपिक जुड़ जाएगा आपके कोर्स में, जो कि काफी लेंदी भी है और आपको कम से कम दो से ढाई तीन क्लास का इंतजार करना पड़ेगा, ठीक है। तो आगे की क्लास में जब यानी आप कॉम्पिटिटिव एग्जाम्स के लिए तैयारी करेंगे, ठीक है, इन फ्यूचर, तब आपको ये सारी चीजें वहां पे सिखाई जाएंगी, ठीक है। फिलहाल के लिए बच्चों आप इस बात को अपने माइंड से निकालिए कि क्यूबिक पॉलिनोमियल त्रिघाती बहुपद, कई सारे बच्चों को डाउट है ये, ठीक है। बहुत सारे बच्चों ने मुझे इससे रिलेटेड डाउट भेजा, तकरीबन दस बारह बच्चों ने ऐसा डाउट भेज दिया मुझे कि सर देख लीजिए ये ऐसे डाउट आ रहे हैं, क्यूबिक पॉलिनोमियल पर डाउट आ रहे हैं। तो बच्चों बस मेरा कहना, इसका सॉल्यूशन मैंने यही बताया आपको कि आपके कोर्स से ये बहुत साल पहले, इवन जब मैं भी पढ़ता था टेंथ में, उससे भी चार पांच साल पहले ये कोर्स से हट चुका है, ठीक है। तो आपको घबराने की जरूरत नहीं है, ठीक है। तकरीबन सात आठ साल मुझे हो गए पढ़ाते हुए, अब तक हमने नहीं करवाया और ना ही हम लोगों ने देखा आज तक, ठीक है। जब मैं खुद टेंथ में था तब भी नहीं आता था ये कोर्स में, तो बेफिक्र रहिए, ये नहीं आ रहा है आपके कोर्स में, ठीक है। तो अब देख लीजिए बच्चों, अब ये आ तो रहा नहीं, तो जो बच्चों का, जिन भी बच्चों का क्यूबिक पॉलिनोमियल पर डाउट था वो भाई अब अपनी तरफ से रिमूव। अच्छा, अब बात आता है कि भाई डिवाइड के अंदर, अब बात यह आती है कि डिवाइड के अंदर भी तो क्यूब आ रहा है। तो बच्चों डिवाइड जो है वो एक अलग टॉपिक है और क्यूबिक पॉलिनोमियल जो है वो एक अलग टॉपिक है, उसको उसके साथ कंपेयर मत करो, ठीक है। इसके अंदर जीरोस निकालना है, उसके अंदर भी जीरोस निकालना है, लेकिन मेथड दोनों के अलग हैं। इसमें इसके ए बी सी डी से निकालना है, जबकि उसमें उसको डिवाइड करके निकालना है, समझ रहे हो। तो आप बिल्कुल भी इस चीज को मतलब इतना पर्सनली ना लें कि सर ने छुड़वा दिया ऐसा वैसा, तो क्यूबिक पॉलिनोमियल है ही नहीं बच्चों, बेफिक्र रहो, ठीक है। तो क्यूबिक पॉलिनोमियल के डाउट खत्म, रिमूव, कि भाई कोर्स से हट चुका है कब का, ये नहीं कि इसी साल हटा है, बहुत साल पहले हट गया है, तो आप बेफिक्र रहो उसके लिए, ठीक है। चलिए तो फिर आगे बढ़ते हैं। हाँ जी, तो बच्चों मुझे जैसे कि बच्चों ने डाउट भेजा है तो मैं एक एक करके डाउट ले रहा हूं। तो एक बच्ची है कशिश, ठीक है, ये उसका डाउट है। तो क्वेश्चन नंबर फर्स्ट में इस बच्ची ने बोला है, लिख के भेजा मुझे, बच्ची ने क्वेश्चन भेजा है, देखो क्या लिखा है, if the square, if the square difference of the zeros of the quadratic polynomial, देखो यहां पे लिखा हुआ है क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल, समझ रहे हो? अगर क्यूबिक लिखा होता तो हम इसको वैसे ही छोड़ देते, लेकिन क्वाड्रेटिक लिखा हुआ है तो हम करेंगे क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल। और देखो आपको पॉलिनोमियल दिया क्या है, ध्यान से देखना बच्चों, पॉलिनोमियल आपको दिया है x square plus p x plus forty five, ठीक है, कह रहा है is equal to one forty four, find the value of p. अब मैं इसको हिंदी में भी बोलता हूं, कह रहा है कि बच्चों आपके पास एक बहुपद है, द्विघात बहुपद है, लो जी ये रहा, कह रहा है द्विघात बहुपद है जिसके जिसके शून्यकों के वर्ग का अंतर, जिसके शून्यकों के वर्ग का अंतर 144 है, तो बताइए, तो बताइए कि भाई क्या आ, इसमें पूछा है, तो बताइए p की वैल्यू कितनी होगी, तो बताइए p की वैल्यू कितनी होगी। तो चलिए भाई ठीक है, सबसे पहले बच्चों मुझे ये बता दो अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू, मतलब sum of zeros, sum of zeros, ठीक है, कितना होता है, माइनस बी अपॉन ए, ठीक है, माइनस बी की जगह पे कौन है पी, ए की जगह पे कौन है वन, तो इसका मतलब बच्चों अल्फा प्लस बीटा की वैल्यू आ गई माइनस का पी। कोई दिक्कत किसी बच्चे को, किसी बच्चे को कोई दिक्कत नहीं। अच्छा अब आता है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, मतलब अल्फा बीटा क्या होता है, सी अपॉन ए, सी कितना है 45, ए कितना है 1, तो ये आ गया 45, कौन है अल्फा बीटा, ये लो भाई प्रोडक्ट ऑफ जीरोस भी आ गया। अब जो इसने बोला वो करो अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्या बोला है अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्या बोला बच्चों, इसने बोला है the square difference of the zeros of the polynomial quadratic equation is equal to 145। कह रहा है कि इनके जो स्क्वायर का डिफरेंस है alpha square minus beta square, alpha square minus beta square बराबर 144 है। इन्होंने ये बोला ना कि if the square difference of the zeros of the quadratic polynomial is equal to 144, इसने बोला कि अगर दोनों का डिफरेंस 144 के बराबर है, स्क्वायर का डिफरेंस 144 के बराबर है, तो बताओ p की वैल्यू क्या है। तो सिंपल, हाँ जी, ये a square minus b square जैसा लग रहा है, तो क्या मैं इसे a plus b a minus b लिख सकता हूं बच्चों? जल्दी बोल दो, लिख सकता हूं? अच्छा, अल्फा माइनस बीटा की वैल्यू कितनी है, माइनस का p। अब क्या बचा, अल्फा बीटा, याद आया? अच्छा, अब बच्चों अगर आपको याद हो, अगर आपको याद हो तो मैंने आपको एक फॉर्मूला लिखवाया था, alpha square plus beta square बराबर अल्फा माइनस बीटा का whole square plus two alpha beta, याद आया? और फिर क्या था, alpha square plus beta square, ये प्लस का टू अल्फा बीटा, इधर आके माइनस का टू अल्फा बीटा, ठीक है, यही बनता है, इज इक्वल टू क्या, अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर, ठीक। अच्छा, अब इसको खोलो, a square plus b square, ये क्या बनेगा, अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta, और ये भी पहले से ही है, ये पूरा तो फॉर्मूला खुल के बना, ठीक है। तो अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर। अब ये क्या है, अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर, दो और दो चार alpha beta, alpha minus beta. और बच्चों इसके ऊपर का स्क्वायर जब यहां पर आएगा तो क्या बनेगा, रूट। तो देखो माइनस का पी, अल्फा माइनस बीटा की जगह पे क्या पुट करूंगा मैं, under root alpha plus beta का होल स्क्वायर माइनस चार अल्फा बीटा। ये फॉर्मूला मैंने आपको वीडियो में करवा दिया है, ठीक है, बाकी आपको अच्छे से देखना है। 144। अब देखो सब कुछ आपके सामने है। अल्फा प्लस बीटा कितना है बच्चों, माइनस पी, चार, अल्फा बीटा कितना है 45, ठीक है। तो माइनस का पी अंडर रूट पी का स्क्वायर पी, हाँ जी 45 चौक के कितना होता है 160 और 20 180, ठीक है 144, ठीक। कोई दिक्कत? अरे बोलो कोई दिक्कत तो नहीं? अच्छा अब क्या करेंगे, ये माइनस का पी यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, वहां जाके क्या करेगा डिवाइड, तो अंडर रूट पी माइनस एक सौ अस्सी, ठीक है, बराबर 144 बटे में माइनस पी। अब ये स्क्वायर है, स्क्वायर जब बराबर के उस तरफ जाता है, ध्यान से सुनना मेरी बात, ये जब अंडर रूट, ये जब अंडर रूट, ये जब वर्ग बराबर के उस तरफ जाता है तो क्या बन जाता है, ये बन जाता है स्क्वायर। क्या बन जाता है, ये स्क्वायर बन जाता है, ठीक है। अब इसे करो बच्चों सॉल्व, क्या p minus एक सौ अस्सी और ये क्या बन जाएगा 144 का स्क्वायर, 144 का स्क्वायर, और p का स्क्वायर क्या रहेगा, p square, ठीक है, p का स्क्वायर क्या रहेगा, p square, ठीक है। एक मिनट एक मिनट एक मिनट एक मिनट बच्चों, कुछ गड़बड़ी है इसमें, इसमें कुछ गड़बड़ी है, एक मिनट रुको देखते हैं क्या गड़बड़ी है। तो बच्चों इसमें गलती समझ में आ गई कहां पर है। देखो गलती मैं बताता हूं कहां है, लैंग्वेज पढ़ने में गलती हुई है। क्या गलती हुई है देख, देखो मैं बताता हूं। गलती ये हुई है, उसने बोला है क्वेश्चन में बोला है, देखो मैं बताता हूं क्वेश्चन में बोला क्या है, बच्ची ने क्वेश्चन सेंड किया था कस... हाँ, इस बच्ची के क्वेश्चन में ये बोला गया है कि the square difference of the zeros, मतलब क्या जीरोस का पूरे का स्क्वायर है, स्क्वायर डिफरेंस। इसका मतलब क्या हुआ कि भाई इस पूरे का स्क्वायर का डिफरेंस है, मतलब समझ रहे हो कि पहले डिफरेंस करना है फिर उस पूरे का स्क्वायर करना है, ये बोला गया इसमें, समझ रहे हो। तो इस, और वो कितना है 144, तो बस बात खत्म हो गई भाई। क्या अभी अभी मैंने बताया कि भाई जल्दी से बता दो, अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर क्या होगा? Alpha square plus beta square minus two alpha beta, हाँ कि ना? ठीक है। अच्छा, अब अल्फा माइनस बीटा का होल स्क्वायर, इसको अगर मैं सही से लिखूं फॉर्मूले के हिसाब से तो अल्फा प्लस बीटा का whole square minus two alpha beta होगा, और ये वाला तो पहले से ही है टू अल्फा बीटा, तो इसका मतलब अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर दो और दो चार अल्फा बीटा, ये किसकी वैल्यू बनेगी? इसकी वैल्यू। तो क्या मैं इसकी जगह पे ये फॉर्मूला लिख सकता हूं? बिल्कुल लिख सकता हूं। तो अल्फा प्लस बीटा का होल स्क्वायर माइनस चार अल्फा बीटा बराबर एक सौ चवालीस। अच्छा, इसकी वैल्यू क्या है? माइनस पी। इसकी वैल्यू क्या है? 45। ये कितना है? 144। माइनस पी का स्क्वायर भी प्लस पी का स्क्वायर होता है। हाँ जी, पैंतालीस चौके एक सौ अस्सी बराबर 144। हाँ भाई, 180 वहां जाएगा, ऐड होएगा, सही बात है। हाँ जी, 180 प्लस 144, 200, 300 और 324, ठीक है। अच्छा, अब पी स्क्वायर बच्चों उस तरफ जाएगा तो रूट बन जाएगा। अच्छा जल्दी बताओ, 324 किसका स्क्वायर रूट होता है? 18 का, तो 18, ठीक है। लेकिन बच्चों मैंने क्या बताया था कि जब भी कोई नंबर रूट से बाहर निकलता है तो वो प्लस में भी होता है और माइनस भी, हो, भी होता है। क्यों? क्योंकि बच्चों रूट की संख्या जो होती है, मैंने अभी दिखाई कि चाहे माइनस का नंबर हो चाहे प्लस का नंबर, स्क्वायर होने पे प्लस का ही हो जाता है। तो इसका मतलब रूट से जब बाहर निकलेगा तो वो नंबर प्लस का भी हो सकता है, माइनस का भी हो सकता है। तो यानी पी की वैल्यू प्लस अठारह या माइनस अठारह होगी, ठीक है। तो ये था आपका पहला डाउट बच्ची का, ठीक है। और फिर इसी बच्ची का एक दूसरा डाउट भी है, वो भी बताते हैं, ठीक है। दूसरा डाउट है the alpha and beta are the zeros. पहले काम करो, नोट कर लो, जब तक मैं पढ़ लेता हूं, नोट करो। क्वेश्चन नंबर सेकंड, चलो ये मैं अभी ए, आ, ये मैं एक क्वेश्चन के बाद कराऊंगा, पहले ये कराता हूं, पहले ये कराता हूं। क्वेश्चन क्या दिया हुआ है कि if alpha and beta are the zeros of quadratic polynomial. अब पॉलिनोमियल इसने बच्चे ने काट ही रखा है तो कैसे बताऊंगा मैं, पता नहीं क्या किया इसने, पॉलिनोमियल काट ही दिया। तो इसने पॉलिनोमियल काट दिया बच्चों, इसमें मैं कुछ नहीं कर सकता, ठीक है। और क्वेश्चन नंबर चार जो है इसका क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर पांच इसका क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर छः find all the zeros of the polynomial, ये भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर सात भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर आठ भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। नौ, क्वेश्चन नंबर नौ भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर दस ये भी क्यूबिक पॉलिनोमियल है। क्वेश्चन नंबर ग्यारह, ये सारे क्वेश्चन इन्होंने यही डाले हैं क्या क्यूबिक पॉलिनोमियल के।
अच्छा हाँ क्वेश्चन नंबर ग्यारह। तो भाई क्वेश्चन नंबर ग्यारह में ना इनको डिवीजन करना है। तो बच्चों ये मैं नहीं कराऊंगा बिल्कुल भी आपको, क्यों? डिवीजन के मैंने कम से कम आपको दस क्वेश्चन से ज्यादा करा दिए, अभी भी डिवाइड में दिक्कत है भाई, हैं? जब इसमें बोल दिया कि आपको एफ ऑफ एक्स दिया हुआ है और आपको जी ऑफ एक्स दिया है, आपसे बोला कि एफ ऑफ एक्स को जी ऑफ एक्स से डिवाइड करो, अरे तो बात खत्म। एफ वाले फंक्शन को अंदर लिखो, जी वाले फंक्शन को यहां लिखो और डिवाइड करो। तो डिवाइड करने में परेशानी है क्या? एक ही क्वेश्चन को दस बार थोड़ी करेंगे। और ये जो दिया हुआ क्वेश्चन ये तो मैंने करा दिया है, हैं? सिक्स एक्स की power five T A T two T की पावर फोर, ये तो करवाया हुआ क्वेश्चन है, वीडियो में देखो, ठीक है, ये करवाया हुआ भाई। हाँ ये करवाऊंगा, ये अच्छा क्वेश्चन है, ये है तुम्हारा क्वेश्चन नंबर, पता नहीं कौन सा क्वेश्चन है, लेकिन अच्छा क्वेश्चन है, ये करवा देता हूं मैं। देखो इसने क्या लिखा है, ये नोट कर लो बच्चों, ये नोट कर लिया। और बच्चों क्यूबिक पॉलिनोमियल मैं अभी भी बोल रहा हूं बार बार, आपके कोर्स से हट चुका है, तो बेफिक्र रहो, क्यूबिक पॉलिनोमियल नहीं करना। एक क्वेश्चन और देख लो, हाँ ये क्वेश्चन जो है अच्छा है। हाँ तो बच्चों देखो, इस बच्चे ने बहुत अच्छे अच्छे डाउट भेजे हैं, डाउट तो इसने एक नंबर भेजे हैं सारे, जेन्युइनली जिसे कहते हैं ना कि मतलब डाउट आने चाहिए, बच्ची ने काफी अच्छे भेजे हैं। लेकिन बस ये इस बच्ची की मतलब अभी ये इसको ये पता नहीं था कि हाँ भाई ये कोर्स में आएगा कि नहीं आएगा, लेकिन ये है अपनी तरफ से मेहनत कर रही है, अच्छी बात है, बहुत बढ़िया, गुड। चलो भाई, तो क्वेश्चन ये है, क्वेश्चन मैं पहले पढ़ देता हूँ। क्वेश्चन ये है कि if one zeros of the quadratic polynomial, ठीक है, और पॉलिनोमियल क्या है ये भी लिख देता हूं बच्चों। पॉलिनोमियल आपको दिया हुआ ये four x square minus eight k x minus nine is negative of the find is the is negative of the other zero. इसने क्वेश्चन पूरा नहीं लिखा है, मैं बता देता हूँ। Of the other zero find the value of k. Hindi वाले क्या बोलेंगे कि बच्चों अगर इस क्वाड्रेटिक पॉलिनोमियल का, इस द्विघात बहुपद का, इस द्विघात बहुपद के दो शून्यक हैं, ठीक है, और जिनमें से एक शून्यक जो है, जिनमें से एक शून्यक जो है वो दूसरे शून्यक के नेगेटिव के बराबर है, समझ रहे हो, दूसरे शून्यक के नेगेटिव के बराबर। जैसे मान लो अगर मेरी दो वैल्यू है, ठीक है, तो अगर मेरी एक वैल्यू थ्री है तो दूसरी वैल्यू मेरी माइनस थ्री है, मतलब एक वैल्यू दूसरे वैल्यू के नेगेटिव के बराबर है, समझ रहे हो। अच्छा, तो अब कह रहा है, तो कह रहा है बताइए कि के की वैल्यू क्या होगी। तो लो भाई बहुत सिंपल है, बहुत सिंपल है। हाँ जी, पहले सम ऑफ जीरोस निकालेंगे। क्या निकालेंगे? सम ऑफ जीरोस निकालेंगे, ठीक है बच्चों। और सम ऑफ जीरो असल में क्या होता है, alpha plus beta is equal to, जल्दी बोलो क्या होगा, माइनस बी अपॉन में ए, यही है। अच्छा, लेकिन बच्चों अल्फा तो अपनी जगह पे अल्फा रहेगा, अल्फा तो अपनी जगह पे अल्फा रहेगा, लेकिन क्वेश्चन में क्या बोला है, कि जो दूसरा जीरो है ना, जो दूसरा जीरो है वो पहले वाले का नेगेटिव है, पहले वाले का नेगेटिव है। तो देखो अगर पहले वाला अल्फा है तो जो दूसरे वाला बीटा होगा ये इसके नेगेटिव के बराबर होगा, माइनस का अल्फा, क्योंकि क्वेश्चन ने बोला है, क्या बोला है कि जो पहला जीरो है और जो दूसरा जीरो है, दूसरा जीरो पहले जीरो के नेगेटिव है। तो लो जी, जो दूसरा जीरो है वो पहले जीरो का नेगेटिव है, बात खत्म। माइनस बी कितना है, बी है माइनस का एट के, ए कितना है चार, तो अल्फा से अल्फा गया zero, minus minus plus eight k, चार से कट गया दो, जीरो बराबर दो के, दो यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां आके डिवाइड करेगा, के की वैल्यू कितनी आ गई जीरो, बात खत्म। के की वैल्यू कितनी आ गई जीरो। इतना सा करना था, है ना नकली क्वेश्चन। तो बच्चों ये ना एक नंबर दो नंबर के क्वेश्चन होते हैं, ठीक है, बस लैंग्वेज प्रॉब्लम होती है, ये आपको तंग करने के लिए किया जाता है कि हाँ भी बच्चों को हम प्रॉब्लम में फंसाएंगे, लेकिन आपको फंसना नहीं है, टेंशन मत लो, मैं हूं आपके साथ। चलिए अगला है, हाँ ये करते हैं, ये अगला क्वेश्चन भी बहुत अच्छा दिया है बच्ची ने, नोट करो जब तक इसको। क्वेश्चन में लिखा है the sum of the zeros of the quadratic polynomial is equal to their product. चलो भाई बहुत अच्छा क्वेश्चन है, बड़ा प्यारा क्वेश्चन है। देखो क्या लिखा हुआ है, कह रहा है if the sum of zeros of the quadratic polynomial, है ना, पॉलिनोमियल क्या दिया हुआ है वो भी लिख देते हैं भाई। देखो पॉलिनोमियल दिया है आपको, ये दूसरा क्वेश्चन है, पॉलिनोमियल दिया है आपको के टी का square plus two t plus three k, ये दिया हुआ है, ठीक है। और कह रहा है कि ये जो बच्चों पॉलिनोमियल है ना, ये जो आपका पॉलिनोमियल है, इसका सम ऑफ जीरोस जो है ना, इसके प्रोडक्ट ऑफ जीरोस के बराबर है। ध्यान से सुनना मैंने क्या बोला कि इसका जो सम ऑफ जीरोस है वो इसके प्रोडक्ट ऑफ जीरोस के बराबर है। हिंदी वाले सुनेंगे, ये आपको एक द्विघात बहुपद दिया हुआ है जिसके शून्यकों का योगफल इसके शून्यकों के गुणनफल के बराबर है। ध्यान से सुनना क्या बोला मैंने, जिसका शून्यकों का योगफल इनके शून्यकों के गुणनफल के बराबर है। तो लीजिए सिंपल, तो पहले हम क्या निकालेंगे, पहले तो हम सम ऑफ जीरो से निकालेंगे, मतलब अल्फा प्लस बीटा क्या होता है, minus b upon a, minus b कितना है टू टी, ए कितना है के, तो लो जी अल्फा प्लस बीटा आ गया। अब क्या निकालेंगे, प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, यानी alpha beta, c upon a, c कितना है थ्री के, ए कितना है के, के से के तो कट गया, आ गया थ्री, अल्फा बीटा। अच्छा अब आते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन। अब क्या आते हैं अकॉर्डिंग टू क्वेश्चन, क्या बोला इसने, प्रश्नानुसार, मतलब क्वेश्चन के अकॉर्डिंग ये बोला गया है कि सम ऑफ जीरोस, शून्यकों का योगफल बराबर है प्रोडक्ट ऑफ जीरोस, मतलब क्या, शून्यकों के गुणनफल के बराबर है। ये किसने बोला है, ये क्वेश्चन ने बोला है, हमने नहीं बोला ये, ठीक है। तो बच्चों सम ऑफ जीरोस कितना है आपका, माइनस का टू टी अपॉन में के, सॉरी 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 बच्चों एक गलती हो गई मेरे से, सॉरी, यहाँ पे टी नहीं आएगा यार, टी तो वेरिएबल है ना, टू आएगा, सॉरी ये गलती हुई, माइनस का टू अपॉन के। अच्छा product of zeros, product of zeros कितना आपका थ्री, कितना आपका थ्री, और हमें वैल्यू किसकी निकालनी है, के की, बात खत्म। तो बस इसके नीचे कुछ नहीं तो वन, वन इससे के इससे, तो लो भाई क्या बन जाएगा ये माइनस का टू बराबर थ्री के, के की वैल्यू निकालनी है, थ्री यहां मल्टीप्लाई कर रहा है, यहां आके डिवाइड करेगा, के की वैल्यू कितनी आ गई माइनस टू बाय थ्री। देखो है ना इजी। तो ये होते हैं ये दो दो नंबर के नकली क्वेश्चन, एक नंबर नकली, मतलब आप लोग ना मतलब को बस लैंग्वेज में फंसाया जा रहा है। एक बार आप लोगों को लैंग्वेज पकड़ना आ गई ना तो आप किसी भी क्वेश्चन को कुछ समझोगे ही नहीं, आपको लगेगा अरे यार क्या है ये, मजा आ गया क्वेश्चन तो, मतलब सेकंडों में निकालोगे आप आंसर, ठीक है, सेकंड्स में, विद इन सेकंड्स आपके सामने आंसर होगा, ठीक है। तो चलो भाई इस बच्चे के सारे डाउट मैंने कवर कर दिए हैं, ठीक है। बस रह ये गया है कि इस बच्चे के बहुत सारे वो है आ, क्या नाम है, क्यूबिक पॉलिनोमियल के डाउट है। तो प्यारे बच्ची और सभी बच्चों को ये सूचित किया जाता है कि आपके कोर्स से हट गया है, तो मैं बार बार एक ही बात इसीलिए बोल रहा हूं ताकि आपको ये कॉन्फिडेंट रहे कि हाँ जी इसमें कोई डाउट ये कोर्स में आपके नहीं है। अच्छा एक लड़का आशीष, उसका भी बता देता हूं मैं, उस बच्चे ने भी मुझे डाउट भेजे थे, ठीक है। तो इस बच्चे ने मुझे डाउट भेजे थे। अच्छा इस बच्चे ने जो मेरे को डाउट भेजे ना, अच्छा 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 सॉरी भाई आशीष, तुम्हारे डाउट नहीं लिए जाएंगे क्योंकि थर्ड चैप्टर के डाउट हैं, ठीक है। और अभी थर्ड चैप्टर की सिर्फ तीन क्लासें हुई हैं, अभी तो जो आपने टॉपिक भेजा है वो टॉपिक मैंने अभी कराया ही नहीं है, तो वो डाउट कहाँ से, तो वो तो डाउट आपका हंड्रेड परसेंट बनेगा ही, ठीक है। तो प्यारे बच्चे अभी वो आपका डाउट नहीं लिया जाएगा क्योंकि अभी ये टॉपिक हुआ ही नहीं है, ठीक है। नेक्स्ट है अखिल, अखिल बच्चे ने भी भेजा था मेरे को, ठीक है, अखिल ने भी भेजा था, तो भाई इसने तो मेरे को, इसने भी भाई वही भेजा है क्यूबिक पॉलिनोमियल का, ठीक है। तो सॉरी आपको भी नहीं कराया जाएगा ये। अच्छा इस बच्चे ने करा कराया क्वेश्चन मेरे को भेज दिया है, तो भाई वो वीडियो के अंदर ही है, ठीक है। जो नहीं कराया है वो मैं बता देता हूँ इसको। अच्छा देखो इसका भी ये सेम डाउट था 144 वाला, वो मैंने करा दिया है, ठीक है। अच्छा हाँ, एक क्वेश्चन बच्चों पॉलिनोमियल के अंदर ना एक वर्ड आ रहा होगा एपी, एक वर्ड आ रहा होगा एपी, कई बच्चों का डाउट है ये, इस बच्ची कशिश का भी डाउट था ये कि क्वेश्चन के अंदर एपी लिखा हुआ आ जाता है कि भाई पॉलिनोमियल है इसको सॉल्व करके एपी में करो। तो बच्चों ये एपी पता है आपको क्या है? ये अभी आपको नहीं पता बिल्कुल भी। इसका फुल फॉर्म होता है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन, हिंदी में होता है समांतर श्रेणी, ठीक है। तो ये आपका ना फिफ्थ चैप्टर है बच्चों, ठीक है। अब आप लोग कहोगे कि सर फिफ्थ चैप्टर है तो सेकंड चैप्टर में कर क्या रहा है? तो बच्चों मैथ एक ऐसी चीज होती है जिसे किसी भी चैप्टर के साथ किसी भी चैप्टर को रिलेट किया जा सकता है, लेकिन पहले उसके बेसिक सीखने होते हैं, ठीक है। तो ये क्वेश्चन हम लोग करेंगे, लेकिन अभी नहीं, ये करेंगे हम लोग प्री बोर्ड के टाइम पे। क्यों? क्योंकि तब तक मैं आपको पांचवा चैप्टर करवा चुका हूंगा, और जब पांचवा चैप्टर आप कर लोगे तो आपको एपी का ज्ञान आ जाएगा और फिर हम वो लोग वो एपी के क्वेश्चंस कवर करेंगे, ठीक है। चलिए ये तो हो गया, ये भी हो गया, ये सब भी हो गया। अच्छा एक वो था ना डिवाइड करने वाला जिसमें रूट टू और माइनस रूट टू दिया था, उसके बाकी के दो जीरोस निकालने थे, तो वो मैंने करवा दिया भाई, वो डाउट मत पूछो, वो मैंने वीडियो में दे रखा है, वीडियो से करो, ठीक है। और कुछ बच्चों ने मेरे को थर्ड चैप्टर के डाउट भेज दिए, तो थर्ड चैप्टर तो अभी मैंने कराया नहीं है, तो डाउट कहाँ से आया उसके, ठीक है। पहले कराने तो दो तभी तो डाउट आएंगे, और जब नहीं करवाऊंगा तो भाई सीधी बात है वो पूरा ही चैप्टर डाउट है। अब मैंने फोर्थ चैप्टर नहीं करवाया, वो तो आपके लिए पूरा ही डाउट है, तो ऐसा नहीं करना है, ठीक है। सिर्फ सेकंड चैप्टर के डाउट मांगे थे तो सारे डाउट मैंने ऑलमोस्ट कवर कर दिए बच्चों, ठीक है। अब कोई डाउट बचे नहीं, ठीक है। तो एक डाउट बच गया था आपका, लेकिन मैंने बताया उसके नीचे क्या लिखा हुआ है, एपी, और एपी होती है अर्थमेटिक प्रोग्रेशन। क्या होती है? Arithmetic progression. और मेरे प्यारे बच्चों अर्थमेटिक प्रोग्रेशन आपका पांचवा चैप्टर है, जब वो हम करेंगे तब हम उसको इससे लिंक करके सॉल्व करेंगे, ठीक है। अभी पांचवा चैप्टर होने में बहुत टाइम है, दो महीने लगेंगे कम से कम, ठीक है। तो अभी जब वो करेंगे तब की तब देखेंगे। तो चलिए आज की क्लास यहीं खत्म करते हैं, ठीक है। फिर एक डाउट सेशन चलाएंगे, उसमें जो भी आपके डाउट होंगे फिर आपके आपसे इसी तरह मैं डाउट मांगता रहूंगा जब तक लॉकडाउन नहीं खुल रहा है। उसके बाद फिर हम लोग भाई जब लॉकडाउन खुल जाएगा तो इंस्टीट्यूट में अच्छे से हाथों हाथ और भी बातें क्लियर करते चले जाएंगे, ठीक है। तो चलिए यहीं खत्म करते हैं। Good night.